नमस्कार बच्चों, सबसे पहले तो आज 14 सितंबर 2020 है और जैसे कि मैंने आपको आपकी पिछली वर्कशीट में बताया था, आज की जो ये तिथि है ये BHARTIYA SANSKRITI के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, हम भारतीयों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज है हिंदी दिवस, हमारी राष्ट्रभाषा का दिवस। और ये दिन हमें बताता है कि हमारी राष्ट्रभाषा जो है वो हमारे लिए कितना महत्व रखती है, कितनी गौरव की अनुभूति करवाती है हमें, और हमें अपनी इस राष्ट्रभाषा का सम्मान करना चाहिए, इसका प्रयोग सुघड़ रूप से करना चाहिए, इसको वो सम्मान देना चाहिए जिसकी ये हकदार है, क्योंकि हर राष्ट्र की जो राष्ट्रभाषा होती है वो उसकी पहचान होती है। तो बच्चों, आपको हिंदी का सम्मान करना है, हिंदी भाषा को सम्मान देना है। और आज जो हम करने जा रहे हैं, आज है हमारी वर्कशीट नंबर इकसठ, कक्षा छठी से आठवीं के विद्यार्थियों के लिए ये वर्कशीट है। और ये वर्कशीट भी हमारी BHARTIYA SANSKRITI के विषय में हमें बताती है, हमारी परंपराओं के विषय में हमें बताती है। तो आइए देखते हैं हमारी वर्कशीट में हमें क्या दिया गया है। तो बच्चों, आज की वर्कशीट में हमें सबसे ऊपर दिखाई दे रही है हमारी मुद्रा, जो हमारी वर्तमान मुद्रा है जिससे कि हम लेन देन करते हैं। तो देखते हैं कि हमें क्या कहा गया है। भारत विभिन्न संस्कृतियों और परंपराओं का एक प्राचीन देश है। हम एक सुंदर विरासत के साथ धन्य हैं। हम पूरी तरह से उसी को संरक्षित करने के लिए जिम्मेदार हैं, ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियों को गर्व और संरक्षण के महत्व की अनुभूति हो। यानी कि हमें बताया गया है कि भारत जो है अनेकता में एकता का देश है। विभिन्न संस्कृतियों और परंपराओं को मिलाकर हमारी एक संस्कृति बनी है। हम, हमारी जो विरासत है वो घनी तो है ही, बहुत ही सुंदर भी है, और हमें इसे संरक्षित करना चाहिए ताकि जो हमारी आने वाली पीढ़ियां हैं वो इस पर गर्व महसूस कर सकें और वो भी इसके संरक्षण के लिए उतना ही जिम्मेदार महसूस कर सकें जितना कि हम महसूस करते हैं। और इसी के साथ आपको बताया गया है कि विरासत का अर्थ क्या होता है। विरासत का अर्थ है पुरानी पीढ़ियों से मिला हुआ उपहार। जैसे कि अगर आपको आपके दादा दादी अपनी कोई चीज़ देते हैं और कहते हैं कि वो इन्हें, वो उन्हें बहुत प्यारी है और उस चीज़ का प्रयोग उन्होंने किया है और वो चाहते हैं कि वो आप उसे संरक्षित करके रखें, तो वो एक विरासत है। भारतीय विरासत के लिए अपने प्यार को दिखाने के लिए भारतीय मुद्रा या नोट का निरीक्षण करें और बताएं। तो यहाँ पर हमें भारतीय मुद्रा, जैसा कि मैंने आपको पहले ही दिखाया था कि ये भारतीय मुद्रा यहाँ पर दिखाई गई है, इसका निरीक्षण करने के लिए कहा गया है और बताना है जो भी हमसे पूछा गया है। तो देखते हैं कि हमसे क्या पूछा गया है। प्रत्येक नोट पर चित्रित ऐतिहासिक स्मारक का क्या नाम है? तो बच्चों, आप देखेंगे कि जब हम इस नोट का निरीक्षण करते हैं, इस मुद्रा का निरीक्षण करते हैं तो हम पाएँगे कि यहाँ पर एक चित्र अंकित है, एक स्मारक अंकित है। हमें उसका नाम बताना है और साथ ही बताना है कि वह किस राज्य में है। इनके बारे में जानकारी इकट्ठा कर लिखें। तो आपको इन स्मारकों के विषय में बताना है। तो आइए देखते हैं कि ये स्मारक किस नोट पर, किस मुद्रा पर कौन सा स्मारक स्थित है। उसके लिए मैं आपको बताती हूँ कि जो हमारा दस रुपये का नोट है, दस रुपये वाली मुद्रा है, उस पर कोणार्क सूर्य मंदिर उड़ीसा का चित्र अंकित है। और ये जो सूर्य मंदिर है, ये बहुत ही प्रसिद्ध है, बहुत ही सुंदर मंदिर है। और इसके बारे में आप चाहें तो और भी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं, या मैं अगली वीडियो लेकर आ रही हूँ। तो जो भी ये आ, हमें बताए गए हैं आज जिनके विषय में भी हम बात करेंगे, उनके विषय में हम अगली वीडियो में बात ज़रूर करेंगे। और साथ ही बीस रुपए के नोट पर अगर आप देखेंगे तो आप पाएँगे कि उस पर एलोरा की गुफाओं का चित्र अंकित है और ये गुफाएँ जो हैं औरंगाबाद शहर में स्थित हैं। फिर हम बढ़ते हैं पचास रुपए का जो हमारा नोट है उस पर एक रथ बना हुआ आप देखेंगे। अगर आपके हाथ में अभी नोट है तो आप ध्यान से देखिए या कहीं से भी उठाकर देखिए तो उस पर एक रथ बना हुआ है और उस रथ का नाम है हम्पी का गरुड़ रथ। और ये जो स्मारक है ये कर्नाटक में स्थित है। सौ रुपये के नोट पर रानी की वाव पटना, पटन, ये पटना गलत लिख दिया गया है, ये पटन एक शहर है गुजरात में, वहाँ पर स्थित है ये और वहाँ का चित्र अंकित है, वहाँ उस स्मारक को अंकित किया गया है सौ रुपये के नोट पर। और दो सौ रुपये का जो नोट है उस पर जो स्मारक अंकित है बहुत ही प्रसिद्ध स्मारक है, सांची का स्तूप, मध्य प्रदेश। तो ये अंकित है, ये स्मारक अंकित है दो सौ रुपये के नोट पर। और आगे बढ़ते हैं, अभी हमारे दो बड़े नोट, दो बड़ी मुद्राएँ बाकी हैं। तो जो पाँच सौ रुपये का हमारा नोट है उस पर लाल किले का चित्र जो हमारी अपनी दिल्ली में स्थित है उसका चित्र अंकित है। और लाल किले के विषय में आप बहुत कुछ जानते होंगे, बहुत कुछ आपने पढ़ा होगा और हो सकता है कि आप विद्यालय की तरफ से जब कभी पिकनिक पर गए हों तो आप वहाँ गए भी हों या अपने माता-पिता के साथ वहाँ गए हों तो आपको लाल किला ज़रूर याद होगा। और जो 2000 का हमारा नोट है उस पर किसी स्मारक का चित्र तो नहीं है, लेकिन ये जो 2000 रुपये का नोट है इस पर जो चित्र अंकित है पीछे की तरफ वो हमारी उपलब्धियों को दर्शाता है, हमारी वैज्ञानिक उपलब्धि को दर्शाता है। उस पर मंगलयान का चित्र अंकित है और मंगलयान जो है सितंबर 2014 से अभी तक हमारे सफल कार्यक्रम के रूप में मंगल ग्रह के चक्कर लगा रहा है और हमें विभिन्न जानकारियाँ प्रदान कर रहा है। तो ये आपने देखा कि किस तरह से हमारी जो मुद्रा है उस पर अंकित जो चित्र हैं वो हमारी ऐतिहासिक धरोहर को तो दिखाते ही दिखाते हैं, साथ में हमारी सफलताओं का भी बखान करते हैं, हमें याद दिलाते हैं कि हमने क्या-क्या अभी तक पाया है, हमने कितनी सफलताएँ हासिल की हैं अपने वैज्ञानिक वैज्ञानिकों के रूप में भी। तो इन चीज़ों को हमें याद रखना है। अब इसी के साथ बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। क्या आपने किसी ऐतिहासिक स्मारक की यात्रा की है? अपने अनुभव के बारे में लिखें। तो अभी तक अगर आपने आ, किसी ऐतिहासिक स्मारक, जैसा कि मैंने कहा था आप विद्यालय की तरफ से लाल किला हो सकता है गए हों, कुतुब मीनार गए हों, तो उसके विषय में आपको अपने अनुभव लिखने हैं कि आपको वहाँ जाकर कैसा लगा और आपने वहाँ जाकर क्या-क्या जाना। तो ये आपको स्वयं लिखना है। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। क्या आप नई दिल्ली स्थित राष्ट्रीय संग्रहालय गए हैं? वहाँ प्रदर्शित कौन सी ऐतिहासिक वस्तु ने आपको सबसे ज़्यादा आकृष्ट किया? तो राष्ट्रीय संग्रहालय बच्चों अगर अभी तक आप नहीं गए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि जो राष्ट्रीय संग्रहालय है वहाँ पर भारत की विभिन्न कलाकृतियों को, ऐतिहासिक कलाकृतियों को विभिन्न समय से लेकर जो भी आ, हमें जहाँ से भी मिली, हमारी BHARTIYA SANSKRITI से संबंधित जो भी कलाकृतियाँ रहीं, जैसे चोल साम्राज्य से संबंधित, आप इनके बारे में आगे पढ़ेंगे, पांडव काल से, रामायण काल से या फिर मुगल काल से संबंधित जो भी चित्र कलाकृतियाँ, जो भी विभिन्न चीज़ें हमें प्राप्त हुई, वो उस राष्ट्रीय संग्रहालय में हमारी ऐतिहासिक धरोहर के रूप में रखी गई हैं। और ये राष्ट्रीय संग्रहालय जो है नई दिल्ली में है। आप चाहें, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। अब मैं कुछ चित्र आपको दिखा देती हूँ जो वहाँ पर चीज़ें प्रदर्शित की गई हैं, उनके चित्र जो हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे ये नटराज की मूर्ति है और ये चोल कांस्य, कांस्य जो कांसा धातु आप जिसे कहते हैं उस धातु से निर्मित है और ये चोल साम्राज्य से प्राप्त है। और ये नटराज की मूर्ति बहुत ही सुंदर है, आकर्षण का केंद्र है हमारे राष्ट्रीय संग्रहालय में। इसके बाद आप वहाँ जाएँगे तो आप देखेंगे कि लघु चित्रों का एक संग्रह है जिसमें कहानियों को लघु चित्रों के माध्यम से बताया गया है और ये बहुत ही सुंदर लगते हैं देखने में। एक चित्र और आपको यहाँ पर एक लघु चित्र दिखेगा कि ये रामायण का दृश्य ये दिखा रहा है, रामायण काल का दृश्य इस लघु चित्र के द्वारा दिखाया गया है और ये चित्र बहुत ही पुराना है और ये चित्र भी आकर्षण का केंद्र है हमारे राष्ट्रीय संग्रहालय का। फिर आप देखेंगे कि वहाँ पर जो पुराने जवाहरात हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था विरासत जिसे कहते हैं, आपको भी आपके पूर्वजों से कुछ जवाहरात प्राप्त हुए होंगे तो वो विरासत होती है। तो ये जो विरासत है हमारी, ये बहुमूल्य भारतीय जवाहरातों का अलंकार संग्रह जो है ये भी प्रदर्शित है। इसके अलावा जैसा कि मैंने कहा हमारी संस्कृति बहुत ही महान है, विभिन्न संस्कृतियों का एक मेल है। तो वहाँ पर जो एक और आप देखेंगे बुद्ध के अस्थि अवशेष अवशेष जो हैं वहाँ पर रखे गए हैं। और आपको बता दें कि जब भगवान बुद्ध का जो है अस्थि थी वो अनेक टुकड़ों में, स्तूपों के रूप में विराजमान है। तो उनमें से एक जो स्तूप है वो यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। तो ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। अब आप चाहें तो इनमें से अगर आप कभी नहीं गए हैं तो इनमें से आप किसी भी एक चित्र के विषय में, जैसा कि आपसे प्रश्न में पूछा गया है कि वहाँ प्रदर्शित कौन सी ऐतिहासिक वस्तु ने आपको सबसे ज़्यादा आकृष्ट किया, तो मुझे जो सबसे ज़्यादा आकृष्ट किया वो नटराज की जो मूर्ति है, उनकी जो मुद्रा है उसने आकर्षित किया, मैंने वो लिखा है। आप इन चित्रों में से चाहें तो कुछ लिख सकते हैं, या फिर अगर आप कभी गए हैं तो उनमें से आप अपने अनुभव के अनुसार एक नाम दे सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि अगले प्रश्न में हमसे क्या पूछा गया। क्या आपके घर के निकट निकट ऐतिहासिक महत्व का कोई छोटा या बड़ा स्मारक स्थित है, उसके बारे में लिखें। तो हो सकता है कि आपके घर के पास भी कोई ऐसा छोटा सा स्मारक हो, कोई ऐसी इमारत हो जिसको आप कह सकते हैं कि ये ऐतिहासिक महत्व की इमारत है, तो आपको उसके विषय में लिखना है। और आप चाहें तो इसमें अपने बड़ों की मदद ले सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि जहाँ से मैं हूँ वहाँ पर एक किला है और वहाँ पर पांडवों का किला उसे कहा जाता है। तो पांडवों का किला, और इसमें चार सुरंगें हैं, इसमें सुरंग भी हैं, सुरंग भी हैं। यह बहुत ही पुराना है। तो आपको इसी तरह से कुछ वाक्य जो भी आपके आसपास का कोई ऐतिहासिक महत्व का स्मारक है उसके बारे में लिखनी है। यह बहुत ही पुराना है। आप चाहें, अगर आप दिल्ली के किसी ऐसे हिस्से में रहते हैं जिसके निकट कोई ऐतिहासिक स्मारक है जिसको सभी देखने आते हैं, जैसे कि कुतुब मीनार, लाल किला, अगर आप इनके आसपास रहते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं। क्या आपके घर में ऐसी कोई वस्तु है जिसे इसलिए संभाल कर रखा गया है क्योंकि उसका प्रयोग आपके पूर्वजों द्वारा किया गया था? तो ऐसी बहुत सी चीज़ें आपको मिलेंगी, जैसे कि पहले समय में जो है जो बुज़ुर्ग थे वो बहुत से ऐसे काम हैं जो आजकल हम मशीनों के द्वारा कर लेते हैं, लेकिन हमारे बुज़ुर्ग जो थे, हमारे पूर्वज जो थे, उनके पास वो मशीन ही नहीं थी, तो वो काम हाथ से करते थे और उसके लिए उन्होंने अपने कुछ औजार बनाए हुए थे। जैसे कि आपके घर में आपको हो सकता है कि रई मिल जाए जिससे कि दूध से दही जमाने के बाद दही से लस्सी बनाई जाती थी तो वो हाथ की रई जो है, वो आपके लिए क्या हो जाएगी? एक ऐसी वस्तु जिसका प्रयोग आपके पूर्वजों द्वारा किया गया था तो हाथ की रई। बड़ी मेहनत लगती थी इससे काम करने में तो ये एक उदाहरण आप देख सकते हैं। और इसको बहुत से घरों में मैं देखती हूँ कि आज भी संभाल कर रखा जाता है। ये दिखाने के लिए जो आजकल की पीढ़ी के बच्चे हैं या आने वाले हमारे पीढ़ी के बच्चे हैं कि इस तरह से काम किया जाता था। तो हम भी रखते हैं क्योंकि पहले वो मशीनें नहीं थी, फिर धीरे धीरे मशीनें आती हैं तो सभी को बताना होता है, उदाहरण देना होता है। जैसे कि जो गांधी जी का चरखा है, आज भी उनके संग्रहालय में मौजूद है, क्योंकि पहले जो रुई है वो चरखे से काट कर बनाई जाती थी, धागा बनाया जाता था तो चरखे का प्रयोग होता था, वो भी एक क्या है, विरासत है। तो इसी तरह से अगर हम अपने पूर्वजों की चीज़ों को संभाल कर रखते हैं तो वो हमारे लिए विरासत बन जाती हैं, दूसरों को दिखाने के लिए उदाहरण बन जाती हैं। तो बच्चों, इसी तरह से BHARTIYA SANSKRITI के विषय में आप पढ़ते रहिए नई नई जानकारी इकट्ठी करते रहिए। हम मिलेंगे नई वर्कशीट के साथ। और जैसा कि मैंने कहा कि हम जो भारतीय स्मारक हैं, जो हमारी मुद्राओं पर अंकित है, उनके विषय में जानकारी के साथ भी मैं आपसे मिलूँगी। धन्यवाद।